हलो फ्रेंड्स टेल ओफ यम वित गीता में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है आजकल हरे मटर बजार में बहुत मिल रहे हैं तो इसे स्टूर हम कैसे करे साल भर के लिए आज मैं आप लोगों को बताऊंगे ये देखिए मैंने करीब हाफ केजी मटर लिया है और इसे मैं नहीं तो ये फिर बाकी मटर को खराब कर देगा हम गैस पर पानी बिठा देते हैं और पानी हमें इतना लेना है कि उसमें करीब सारे मटर डूब जाए ये लगभग 2 लिटर पानी है और इसके बॉयल होने का हम इंतजार करते हैं उस उबलते वे पानी में ये देखिए हमे में लगभग 1 चम चीनी और थोड़ी से नमक डालना है ये देखिए पानी में बॉयल आ गया है और अब मैं इसमें चीनी और नमक डाल देते हैं इसके बाद हमें मटर को भी डाल देना है कि ये देखिए मटर अभी हमारे सारी नीचे दूबे हुए है पानी में और हमें जैसे ही मटर सारे मटर ऊपर आ जाएंगे तो हमें इसके निकाल लेना है ये देखिए मेरे मटर सारे लगभग ऊपर आ गया है और अब हम इसे निकाल कर ठंडे पानी में डुबो देना है इससे क्या होता है कि इसका कुकिंग प्रोसेस रूप जाएगा और मटर ग्रीन के ग्रीन ही रहेंगे अब हम गैस आफ कर देते हैं और सारे मटर को निकाल लेंगे सारे मटर मेरे निकल गए अब इन्हें ठंडे पानी में करीब दो मिनट रहने देते हैं फिर इन्हें हम निकाल कर छान लेंगे और इसे फिर सुखा लेंगे फैन के नीचे यह देखिए मैंने सारे मटर को एक कॉटन कपड़े में बिचा दिया है और इसे सुखने देते हैं करीब एक दो घंटा फैन के नीचे जब यह सुख जाएंगे तब हम इन्हें स्टोर करेंगे यह देखिए मटर अब मेरे सुख गया है और अब मैं इन्हें एर टाइट डब्बे में रखोंगी आप चाहें तो इसे जिप लोग बैग में भी रख सकते हैं वह भी बहुत अच्छा रहता है लेकिन मेरे पास अभी अब लेवल नहीं है इसलिए मैं इसे डब्बे में अब यह मटर बिल्कुल भी खराब नहीं होगा एक साल तर आपको जब भी यूज करना हो आप इसे फ्रीजर से निकालिए और फिर जितना यूज करना हो ले लिजिए और वापस इसे फ्रीजर में रख दीजिए तो आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज सेुस्ट आपको अब यहां करी थे ट्यीजर का थूब यूब यूब यू